तो फ्रेंड्स आप सभी लोगों की कमेंट पर हम लेके आए हैं आज पीको मशीन की वीडियो। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। पीको मशीन में धागा तोड़ने की प्रॉब्लम को जड़ से ख़त्म करने का तरीका इस वीडियो में बताया गया है।
फ्रेंड ध्यान से देखें, सबसे जो पहली प्रॉब्लम होती है, जो सबसे खास प्रॉब्लम होती है, वो हमारी होती है ये टेंशन वाली सेटिंग, ठीक है। सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इसी में होती है और इसी से हमारी मशीन धागा तोड़ना प्रारंभ करती है। अब कहाँ कहाँ पे तोड़ती है, दस कारण है, तो हम दस के दसों कारण आपको बताएंगे धागा तोड़ने के, मशीन हमारी धागा क्यों तोड़ती है। तो चलिए सबसे पहला कारण देखें, यहाँ से यहाँ तक जब हमारा धागा जाता है तो इस टेंशन में फंसकर और तब नीचे चलता है, ठीक। इस तरीके से टेंशन हमारी घूमती है, देखें ध्यान से, इस तरीके से टेंशन हमारी जब चलती है तो समझ लो हमारी मशीन का धागा जल्दी टूटने वाला नहीं है, ठीक है। और देखें कुछ इस तरीके से चलती है। तो उसके बाद बाई चांस अगर हमारी ये टेंशन वाली स्प्रिंग ख़राब हो जाती है, ठीक है, किसी कारणवश यहाँ पर फंस जाती है, देखा होगा आपने कभी-कभी यहाँ पर फंस जाती चलते चलते, ऐसा क्यों होता है, इसका भी कारण है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर, अगर इस तरीके की प्रॉब्लम है तो आपको टेंशन इस तरीके से खोल कर देख लेना है कि हमारी टेंशन कहीं फंस तो नहीं रही है। इस तरीके से खोल कर देख लें, अगर धागा तोड़ रही है तभी खोलें, वैसे खोलने की क्या आवश्यकता, कोई आवश्यकता नहीं। तो चलिए इस तरीके से देख लें, हमारी टेंशन बिल्कुल सही लगी होनी चाहिए। देखें जैसे कि यहाँ पर इस तरीके से फिट है, या फिर हमारी टेंशन टूट जाती, कभी कभी टूट भी जाती, ठीक है। अगर टूट जाए तो फिर, अगर टूट जाती है तो फिर उसे चेंज कर लें, ठीक है। चेंज करने का अगर आपको वीडियो नहीं, इस तरीके से घिस लें, ठीक है। इस तरीके से घिसने से क्या होगा कि हमारी जो ये नीचे राड के कट, राड में जो धागे के कट हो जाते हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। जब ख़त्म हो जाएंगे तो हमारी मशीन बिल्कुल नॉर्मल चलने लगेगी, ठीक। चलिए इसे बाद में कसेंगे। उसके बाद एक और प्रॉब्लम देखिए, उसके बाद जो प्रॉब्लम होती है, जो थर्ड प्रॉब्लम होती है, क्योंकि पहली प्रॉब्लम तो हमारी ये हो गई, दूसरा धागा यानी कि अगर प्लास्टिक वाला यूज करते हैं तब प्रॉब्लम हमारी धागा तोड़ने की आती है। तीसरी प्रॉब्लम हमारी होती है ये लबलबी, ठीक। यहाँ पर आप देख लेना, ठीक। हमारी मशीन में हम ज़्यादातर अभी नहीं लेके आए तो हमारी मशीन में यहाँ पर कट के निशान नहीं है, लेकिन आपकी मशीन में यहाँ पर लबलबी में कट के निशान होंगे, सौ परसेंट होंगे, ठीक है। उससे क्या होता है कि धागा चलते चलते हमारी मशीन में धार बन जाती है। इस तरीके से चलते चलते यहाँ पर जब धागा चलता है तो धागा चलने से यहाँ पर कट के निशान बन जाते हैं। अगर इस तरीके की प्रॉब्लम है और हमारी मशीन धागा काट रही है, अगर यहाँ से काट रही है तब हम कैसे ठीक करें, तो इसके लिए हमें एक जुगाड़ और है, ठीक है। हमारे पास ये वाली इस तरीके का चौमुखा पेंचकस आपके पास होना चाहिए, छोटा हो तो और अच्छी बात है, अगर बड़ा है तो भी कोई दिक्कत नहीं। और यहाँ पर लगा के और इस तरीके से आपको घुमाना है, ठीक है। कुछ टाइम तक घुमाना है। अगर यहाँ के निशान ख़त्म हो रहे हैं तब आपकी मशीन धागा तोड़ना बंद कर देगी, ठीक है। अगर नहीं ख़त्म हो रहे हैं तब आपको दूसरी जुगाड़ अपनानी है, वो उसके लिए हम आपको वीडियो देंगे, कमेंट करेंगे तो वीडियो ज़रूर देंगे। और ध्यान रखें अगर कोई प्रॉब्लम है तो हमारे डिस्क्रिप्शन में आपको इंस्टाग्राम और टेलीग्राम जो भी ग्राम है, ठीक, सभी की लिंक आपको मिलेगी उसमें, ठीक है। कहीं पर भी आप किसी लिंक में आप वीडियो बनाकर डाल दें और हमें कमेंट कर दें कि हमने वीडियो बना के डाल दिया। कोई भी मशीन में प्रॉब्लम है उसका अगर आप वीडियो बनाकर डाल देंगे तो हम हंड्रेड परसेंट आपको उसका सोल्यूशन ज़रूर देंगे। ध्यान रखें हंड्रेड परसेंट हम आपको जब हम देख लेंगे प्रॉब्लम को तो हमें ठीक करने में भी आसानी रहेगी। तो बस चलिए नेक्स्ट जो प्रॉब्लम है वो तीसरी या चौथी जो भी है, वो प्रॉब्लम हमारी कहाँ पर होती है, तो हमने आपको बताया वो प्रॉब्लम हमारी होती है इस डंडे में, ठीक है, इस वाली डंडी में। देखिए हमारी मशीन नहीं है, ठीक, इसलिए हमारी डंडी वगैरह क्या हमने वो वाला धागा ही नहीं यूज़ किया, ठीक है। वो धागा अगर यूज़ करेंगे तो हमारी मशीन भी जल्दी ख़राब हो जाएगी। हमने बस वीडियो बनाने के लिए ये वाली ली है और इसी से हम आपको समझाते हैं। तो यहाँ पर कट के निशान लग जाते हैं, तो आपको क्या करना है, रेगमाल लेके और इस तरीके से फोल्ड कर लें। फोल्ड करने के बाद इस तरीके से और यहाँ पर इस तरीके से रगड़ लें, ठीक। इतना करेंगे तो आपकी मशीन के जो यहाँ के जो निशान है वो ख़त्म हो जाएंगे और हमारी मशीन अच्छे से धागा देने लगेगी और अच्छे से पीको देने लगेगी, ठीक है। तो चलिए उसके बाद जो नेक्स्ट प्रॉब्लम कहाँ पर होती है, अब जो सभी प्रॉब्लम, प्रॉब्लमों की जड़ है वो है हमारी निडल। हम लोग क्या करते हैं, कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग सुई चढ़ाते तो हैं लेकिन सुई गलत तरीके से चढ़ा देते हैं। अब दिखाते हैं आपको, ठीक, तब आपको अच्छे से समझ में आएगा, ऐसे समझ में नहीं आएगा सुई कैसे चढ़ाएँ। ये वीडियो स्पेशल है, ठीक। तो देखें ध्यान से, ये चपटा वाला हिस्सा है देखें, और ये वाला है, ये इस साइड वाला, ये है नाली वाला हिस्सा, यानी नाली मान सकते हैं या गड्ढा नुमा लाइन मान सकते हैं, ठीक। तो ये वाली, तो इसी मॉडल की सभी सुइयाँ होती हैं। तो ये वाला जो, जो हिस्सा ये वाला है ऊपर से नीचे तक धार वाला, ये हिस्सा हमें बिल्कुल जस्ट सामने रखना, अपने सामने, अपने आंखों के सामने। जब हम इस तरीके से निडल चढ़ाएँ, इस तरीके से पूरा एंड तक चढ़ा लें, और ये वाला हिस्सा बिल्कुल जस्ट हमारे सामने होना चाहिए, बिल्कुल सामने, ठीक, इस तरीके से। अगर इस तरीके से अगर हमारी मशीन धागा नहीं काट रही है तो बहुत खुशी की बात, अगर काट रही है तो फिर हमें क्या करना है, इस तरीके से हम निडल को चढ़ा लेंगे, देखें तो इस तरीके से आपको बता दिया हमने, बिल्कुल जस्ट सामने सुई रहेगी तो हमारी मशीन धागा नहीं काटेगी। अगर धागा काट रही है तो फिर हमें थोड़ा सुई को इस तरीके से खोलकर, निडल को खोलकर थोड़ा इस तरीके से हल्का सा तिरछा कर लें, इस साइड या इस साइड हल्का सा तिरछा करके फिर चेक करके देख लें कि हमारी मशीन धागा सही चला रही है नहीं चला रही, तो अच्छे से टाइट कर लें, ठीक। तो ये प्रॉब्लम हमारी ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद जो नेक्स्ट प्रॉब्लम है वो हमारी कहाँ पर है, वो है हमारी पटरी में, ठीक है। पटरी में कहाँ पर प्रॉब्लम होती है, पटरी में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है जब हमारी मशीन धागा काटने लगती है। तो पटरी यहाँ क्या होता है, जो पटरी होती है यहाँ पर इस साइड इस साइड चारों तरफ कट लग जाते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा पुरानी पटरी आप देखना तो आपको यहाँ पर कट के निशान मिलेंगे। और कट के निशान क्यों हो जाते हैं, जो धागा के चक्कर में, ठीक है। जो प्लास्टिक वाला हम धागा यूज करते हैं सबसे खतरनाक है, मशीन की ऐसी की तैसी मार देता है ये धागा। तो ध्यान रखें, अगर जहाँ तक हो सके आप सूती धागा यानी यानी कि जो सिलाई वाला जो मशीन में धागा जो सिलाई करते हैं वो वाला धागा ही यूज करें। अगर वो वो वाला धागा यूज करेंगे तो फिर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, तो ठीक। उसके बाद जो लास्ट प्रॉब्लम होती है, लास्ट या नेक्स्ट हम कह सकते हैं, तो वो प्रॉब्लम हमारी होती है यहाँ पर। तो चलिए सबसे पहले हम इसे ये सिस्टम बंद कर दें। जो नेक्स्ट प्रॉब्लम होती है वो होती है हमारी शटल में। देखें ध्यान से, अब शटल में कहाँ पर प्रॉब्लम होती है, चलिए इधर इस तरह देखें ध्यान से, ये हमारी शटल लगी हुई है, ठीक है। तो ये शटल हमारी क्या होता है कि धागा चलते चलते वो वही एक ही बात है भाई, प्लास्टिक वाला धागा अगर चलाएंगे तो इसमें भी प्रॉब्लम आ जाएगी।
तो इसमें कहाँ पर प्रॉब्लम होती है, यहाँ पर कट लग जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर कट लग जाते हैं। और कट लगने से क्या होता है कि हमारी मशीन धागा काटने लगती है। अगर शटल में कट लग जाए तो एक दो बार तो हम रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से रेगमाल लेके, ये वाला रेगमाल ले लें, रेगमाल लेके और जहाँ पर कटना है वहाँ पर आसानी से इस तरीके से चलाकर और हम कट को ख़त्म कर सकते हैं। अगर ख़त्म हो गए कट तब तो आपकी मशीन धागा नहीं तोड़ेगी, अगर ख़त्म नहीं कर पाए आपने तो फिर धागा तोड़ेगी। ध्यान रखें हमने इसका वीडियो ऑलरेडी बना रखा है और हमने भी हमारी मशीन भी धागा तोड़ने लगी तो हमने ये वाले कट यहाँ पर ख़त्म कर दिए। ये वाली मशीन तो नहीं है तो इसमें कट का कोई अभी गुंजाइश ही नहीं है। तो चलिए उम्मीद है तो फ्रेंड्स आपको समझ में आई होगी ये जानकारी। तो चलिए एक प्रॉब्लम और देख लें। देखें उसके बाद जो प्रॉब्लम हो जाती है वो होती है हमारी यहाँ से देखें ये वाला तार कभी कभी टूट जाता है, ठीक है। ये वाला तार टूट जाता है तो इससे भी हमारी मशीन धागा तोड़ने लगती है। ध्यान रखें ये वाला धागा अगर टूट जाए तो इसे बदल दें, इसकी मतलब इसकी ये बॉबिन को और दूसरी डाल दें। उसके बाद धागा ढीला भी नहीं चलना चाहिए, धागा ढीला चलता है तब भी हमारी मशीन धागा तोड़ती है। उसके बाद नेक्स्ट जो प्रॉब्लम होती है हम लोग क्या करते हैं इस तरीके से, इस तरीके से इसे लगाकर इससे हम अपने पेंच को खोल लेते हैं। इससे क्या होता है ये यहाँ पर कट के निशान लग जाते हैं। देखा होगा आपने आपकी बॉबिन में कट के निशान यहाँ पर लग गए होंगे, ठीक है। तो जब हमारी मशीन धागा चलाती है तो कट के निशान की वजह से हमारी मशीन धागा तोड़ने लगती है। तो चलिए हम चलाकर दिखाते हैं, हमारी मशीन एकदम ओके है। इस कमेंट आई थी एक दीदी की, बोल रही थी कि हमारी मशीन पीको मशीन है वो कपड़ा आगे नहीं खींच रही, ठीक। तो इसके यानी इसे हम दो तरीके से ठीक कर सकते हैं कपड़ा खींचना। चलिए इसे देखें थोड़ा। तो पहला तो ये वाले जो दांत हैं, ठीक है, दांत का कनेक्ट कनेक्शन यहाँ से है, तो यहाँ ये वाला पेंच खोल के, ठीक, ये और ये पेंच खोल कर और हम दांतों को इस तरीके से पुश करेंगे, इस, इस लबिया को पुश करेंगे तो दांत हमारे ऊपर उठ जाएंगे। लेकिन ध्यान रखें पुश उतना ही करना है जितना आवश्यकता है, अगर ज़्यादा कर दिया तो फिर हमारी पटरी में टकराने लगेंगे दांत, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ से हम हल्का सा पेंच खोल कर और दबाकर और फिर पेंच को टाइट कर देंगे तो हमारे दांत सही हो जाएंगे। उसके बाद आपकी मशीन फिर तो आपकी मशीन में कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। और चाल तो यहाँ से हम कम ज़्यादा मेंटेन कर। देखिए पीको तो एकदम बढ़िया आएगी, एकदम मस्त आएगी, बस हाथों से चला रहे हैं तो टाइम लग रहा है। अगर आपकी कोई कमेंट है तो कमेंट ज़रूर करें। देख सकते हैं पीको हमारी एकदम सुपर आ रही है, बिल्कुल बिंदास आ रही है, कोई दिक्कत नहीं, एकदम अच्छे से चल रही है। तो पीको से रिलेटेड अगर कोई समस्या है, कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है, हमें ज़रूर करें। लेकिन आप लोगों से अनुरोध है कि वीडियो को लाइक करके जरूर जाएँ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।